So guys welcome to Daily Football Madness. और बारसा ने अच्छी न्यूज ये है कि बारसा ने रायो को कमबैक किया, 2-1 हराया, Dani Olmo का ब्रिलियंट डेब्यू हुआ। बारसा ने फिर दोबारा कमबैक किया after that Valencia game. But बहुत बुरी न्यूज भी है पैरेलल के अंदर, और इससे बुरी न्यूज इस पॉइंट ऑफ टाइम पे इस फाइनेंशियल सिचुएशन में नहीं हो सकती। Bernal को ACL इंजरी हो गई है भाई। I have, मतलब मैं क्या बोलूं यार, मतलब कोई लगता है कोई ब्लैक मैजिक हुआ हुआ है भाई, काला जादू वगैरह कुछ चीज हुई हुई है बारसा के ऊपर। The moment the player starts clicking, मतलब कितने प्लेयर्स के साथ हो चुका हुआ है। ऑब्वियसली ACL की बात नहीं कर रहा, गावी की तो ACL ही थी, फिर बाल्डे वाज, अ, पिछले सीजन इंजरी से स्ट्रगल करते रहे हैं, पिछले पेड्री 2 साल से इंजरी से स्ट्रगल कर रहे हैं, पिछले साल फ्रेंकी डियोंग, इस साल भी फ्रेंकी डियोंग जो है वो इंजरी से स्ट्रगल कर रहे हैं। आंसू फाटी का केस आप लोगों के सामने है। अ, यार ये ऐसी इंजरी है जिसका आप कुछ कर भी नहीं सकते। इसमें आप ये भी नहीं कह सकते वर्कलोड मैनेजमेंट या इस तरह की चीज करनी चाहिए थी, सिर्फ 17 साल का प्लेयर है। Normally Hansi Flick is very good, मैंने जो देखा है कि वो प्लेयर्स को रेस्ट देते हैं, जिसकी वजह से बाल्डे को जेरार्ड मार्टिन खेल रहे थे और बाल्डे को रेस्ट मिला था। अनफॉर्चुनेटली उनके पास ऑप्शन कोई नहीं है राइट now. जो बर जिस टाइप जिस तरह के सेटअप वो खिला रहे हैं, जैसे मैंने आपको काफी दफा एक्सप्लेन किया है कि it's not a double pivot. Bernal बहुत सेंट्रली खेल रहे हैं because वो खेल सकते हैं, ये हमने देखा है। तो it's a very brave move from, uh, from Hansi Flick also, क्योंकि गा-, पेड्री जो है वो बिल्कुल उनके पैरेलल में लेफ्ट साइड पे नहीं खेल रहे होते, वो थोड़ा सा अहेड खेल रहे होते हैं और थोड़ा सा सेंट्रली भी खेल रहे होते हैं, और राइट साइड पे फर्दर अहेड जो है वो रफीनिया खेल रहे होते हैं। तो Bernal बहुत सेंट्रली अलोन खेल रहे होते हैं, kind of a CDM position के ऊपर, और दोनों साइड से, जो कि चावी के सिस्टम में फर्क है, यहाँ पे दोनों साइड पे चाहे वो कुंडे हों चाहे वो बाल्डे या जेरार्ड मार्टिन हो, दोनों ओवरलैप कर रहे होते हैं। राइट साइड पे आपको कुंडे बहुत ज्यादा दिखेंगे। तो बारसा कोशिश कर रही होती है कि, अ, बॉडीज ऑपोजिशन हाफ में हो maximum, close to the box हो मैक्सिमम, ओवरलैपिंग रन्स हो, जो कि एक प्रॉपर फुटबॉल है। तो चाहे वो कुंडे हों, उनसे भी वो ओवरलैपिंग रन्स हर अटैक के अंदर कुंडे जो है वो ओवरलैप कर रहे होते हैं, या फिर लमीन यमाल वाइड हो तो कुंडे सेंट्रली अवेलेबल होते हैं। तो that is the difference. अब बहुत बड़ा इशू है because Bernal तो खेल रहे थे यार, ये इतनी ज्यादा टाइमिंग खराब है ना कि मैं आपको बता नहीं सकता। वो इसलिए क्योंकि Bernal, अगर आप पहला मैच देखें उनका प्री सीजन का, या इवन आप जोआन गैम्पर भी देखें, तो पे-, जो कि यंग प्लेयर जो होता है 17 साल का, जो अभी फर्स्ट टीम में आया हो, you expect <coughs> sorry you expect कि वो थोड़ा सा जिटरी होता है, कॉन्फिडेंस कम होता है, तो वो बेसिक पासेस कर रहे थे। लेकिन अगर आप पिछले 3 मैचेस के अंदर उनकी प्रोग्रेस देखें, और इस मैच में ही was one of our best players, क्योंकि वो बॉल ले भी रहे थे, बॉल डिस्ट्रीब्यूट भी कर रहे थे, लॉन्ग बॉल्स भी खिला रहे थे, टैकलिंग भी कर रहे थे और टाइट स्पेसेस में प्रेस को बीट भी कर रहे थे ड्रिबल करके, और इवन शॉट्स भी ले रहे थे। तो इसका मतलब यह है कि उनका कॉन्फिडेंस, जो Bernal का एक्चुअल पोटेंशियल है, वो उसके करीब जा रहे थे, ठीक है, या उसकी डायरेक्शन के अंदर जा रहे थे।
और it was looking great. बीच में न्यूज भी आ रही थी शायद Bernal नहीं खेलेंगे, उनको रेस्ट दिया जाएगा, जैसे, जैसे मैंने बताया बाल्डे को दिया गया है, लेकिन पॉसिबल ही नहीं है because आपके पास वो प्लेयर ही नहीं है, ठीक है, उस, उस पोजीशन के ऊपर। गावी भी इंजर्ड है, फ्रेंकी भी इंजर्ड है जो कि उस पोजीशन पे खेल सकते हैं, गुंडोगन भी खेल सकते हैं, लेकिन he is not available any more. तो भाई इससे बुरा टाइम नहीं हो सकता Bernal की इंजरी का। अब बारसा मार्केट में नहीं जा सकती, Barca has to look for solution. जैसे हमने देखा है कि एरिक गार्सिया खेलते हैं, जब वो आते हैं तो हो सकता है कि एरिक गार्सिया दिखे आपको, क्योंकि इसके अलावा तो मुझे या तो कसाडो दिख सकते हैं आपको, कसाडो और पेड्री दिख सकते हैं, but Casado is more like a, मतलब थोड़ा सा वो हायर अप the pitch जो है वो खेलना पसंद करते हैं, is more like Gavi but obviously can play in that position, तो हो सकता है आपको कसाडो दिखे। बट भाई इससे बुरी न्यूज नहीं हो सकती थी Bernal के लिए भी, because जैसे मैंने कहा वो बिल्कुल क्लिक कर रहे थे, ठीक है, क्लिक करना शुरू कर रहे थे, उस डायरेक्शन में जा रहे थे और बारसा क्लिक कर रही थी। <coughs> जो हांसी फ्लिक का जो आइडिया था उसके ऊपर बारसा क्लिक कर रही थी और उसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट थे Bernal, because वो सिंगल पिवट के अंदर खड़े रहते थे सेंट्रली अकेले, जिससे, जिससे, जिससे जो है वो मतलब परमिशन मिलती थी पेड्री को और रफीनिया को to play higher up the pitch. तो बहुत बहुत अनफॉर्चुनेट है यार, I hope because ACL यार, my god, you always have to wait के भाई ACL के बाद player is the same और नॉट, और will have to wait and see. Sorry मेरा थोड़ा गला खराब है, will have to wait and see कि भाई अब I wish him quick recovery, but, but this is Barca. I don't think so Barca will be able to afford replacement. Barca will look for solution. This is how it is. बाकी भाई Barca is absolutely cooking under Hansi Flick भाई, हाई इंटेंसिटी फुटबॉल भाई 90 मिनट्स तक। सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज है ना, आप सेकंड हाफ देखें जो कि पिछले सीजन में कंप्लीट मिसिंग था, वो इंटेंसिटी नहीं दिखती थी आपको सेकंड हाफ में। और अब आप मैचेस देखें पहले तीन, I know सिर्फ तीन मैचेस हुए हैं, लेकिन आपको ग्लिम्पसेस दिख जाते हैं। Players are looking more physically fit, they are more mentally fit also, I would say. वो मेंटेलिटी भी लेके आ रहे हैं, नेवर गिव अप। आपको तीन गेम्स में दो कमबैक दिखे हैं, इसका मतलब है कि वो मेंटेलिटी के ऊपर भी काम हो रहा है, ठीक है। और जब भी अगर आप वेलेंशिया वाला गेम देख लें, आप ये वाला गेम देख लें, बारसा ने गोल कंसीड किया, बट जिस तरह बारसा उसके बाद खेली, ठीक है, जिस, जिस तरह उसके बाद बारसा ने कंट्रोल लिया, इवन जब 2-1 हो गया उसके बाद भी बारसा जिस तरह अटैक करने की कोशिश कर रही थी, this shows कि Barca mentally is not worried. ओ भाई ये अब क्या होगा, ओ here we go again. अभी तक यही दिख रहा है कि this is the mentality, direct football, attacking football, opposition half में खेलनी है, जैसे मैंने कहा high risk high reward. Pedri भी पुश कर रहे होते हैं, सेंट्रली भी पुश कर रहे होते हैं, Bernal को अकेला उन्होंने छोड़ा हुआ है, which is मैं अगेन एक्सप्लेन करूंगा कि भाई बहुत मैसिव रिस्क है, बट भाई बॉल्स ऑफ स्टील है यहाँ पे, अ, क्या नाम है हांसी फ्लिक के, कि उन्होंने Bernal <coughs> सत्रह साल के लड़के को जो है वो अकेला छोड़ा हुआ है। अ, बाकी सिस्टम वही है, वाइड प्लेयर्स वाइड रहते हैं, जो दोनों फुल बैक्स हैं वो ओवरलैप करते हैं।
बहुत बेहतरीन फुटबॉल खेल रही है यार बार्सिलोना। और अब प्लेयर बाय प्लेयर बात कर लेते हैं यार। टर स्टेगन मुझे ऐसा लगता है could have done better in that goal. I know it was a shot, जो भी है भाई, भाई फार एंड मतलब आपके नियर एंड के ऊपर गोल हो रहा है, मुझे ऐसा लगता है, मेरा अपना ओपिनियन है कि ter Stegen could have done better. कोई मेजर मिस्टेक नहीं की उन्होंने उसके अलावा बॉल डिस्ट्रीब्यूशन में या फिर उसके अलावा बॉल हैंडलिंग के अंदर, बट मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं ये गोल शायद बच सकता था। Ter Stegen could have done better, at least एक हाथ तो लगता ना उसके ऊपर, बाकी एक अलग बात है। <coughs> आई थिंक जेरार्ड मार्टिन ना, देखें जैसे मैं नए प्लेयर्स के एक्सप्लेन करता हूँ ना, वो उनको मिनट्स मिल रहे थे लेकिन स्टार्ट नहीं मिला था। जो पहला स्टार्ट होता है ना एक नए प्लेयर का, he is a very talented player, वो थोड़ा सा जिटरी होता है, लेस ऑन कॉन्फिडेंस होता है। भाई रायो बहुत डायरेक्ट थी, उनके पास पेसी प्लेयर्स थे, राइट साइड के ऊपर जेरार्ड मार्टिन स्पेशली शुरू के 20-25 मिनट में बहुत स्ट्रगल कर रहे थे। He was getting dribble pass, वो होल्ड नहीं था उनके पास जब बॉल उनके पास आती थी और बहुत ज्यादा अटैक आ रहे थे, और every time Rayo was getting on that right side cross आता था, जो कि उनका गोल भी हुआ वो भी राइट साइड से ही क्रॉस आया था। तो जेरार्ड मार्टिन का वो गेम नहीं था, बट मैं बिल्कुल भी क्रिटिकल नहीं हो रहा जेरार्ड मार्टिन के ऊपर, because second half के अंदर ही प्लेड बेटर। लेकिन I was terribly, मतलब बहुत ज्यादा मैं मिस कर रहा था बाल्डे को, because पेसी प्लेयर्स थे और वहां पे बाल्डे जो है वो फुल स्टॉप लगाते हैं स्पेशली डिफेंडिंग के अंदर, ये उनकी खासियत है। बट मतलब वेल डिजर्व यहाँ पे रेस्ट मिला बाल्डे को भी, can't afford Balde to get injured, because Balde अगर इंजर्ड होते हैं तो हमारे पास <coughs> वैसे ही एक उसी लेवल के ऊपर जो है वो रिप्लेसमेंट नहीं है, कैंसेलो भी जा चुके हुए हैं यहाँ पे अल हिलाल। तो जेरार्ड मार्टिन का थोड़ा सा ऑफ गेम था, I think किसी एक प्लेयर का मैं नाम लूं जिनका ऑफ थोड़ा गेम था वो जेरार्ड मार्टिन ही थे। बट अगेन पहला स्टार्ट था उनका, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस कम था, तो I can understand. भाई हमारे तीनों जो सेंटर बैक हैं बहुत बेहतरीन गेम था। कुबार्सी का थोड़ा हल्का गेम था पिछला वाला, he was again he showed के भाई वो एक हो गया था, लेकिन भाई बॉल डिस्ट्रीब्यूशन इनिगो मार्टिनेज, भाई I would say कि भाई Barca should not look for any other centre back. Inigo Martinez <coughs> आराम से आपको दो साल और दे सकते हैं। Brilliant player, brilliant ball distribution, तीनों कुंडे, चाहे वो कुंडे हों, पेसी प्लेयर के अगेंस्ट खेल रहे थे, one of the I think Alvaro जो है वो टॉप थ्री के अंदर पेस में आते हैं in La Liga, and Kounde was able, थोड़ी सी इश्यूज कर रहे थे but Kounde was able to handle him. बाकी Bernal का मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, बहुत बेहतरीन खेल रहे थे। Pedri again was very good. I hope and wish and pray every video कि Pedri stays fit for Barcelona this season because he can cook. भाई क्या बेहतरीन उनकी फिनिश थी। वो रफीनिया का बॉल थोड़ा सा बिहाइंड था, it was not a bad ball, थोड़ा सा बिहाइंड था, कंट्रोल किया और वो फर्स्ट टाइम बहुत डिफिकल्ट, दो प्लेयर ऊपर आ रहे थे और फिर उसको मतलब बहुत बहुत वर्ल्ड क्लास फिनिश थी। और पेड्री देखिए उनकी पोजीशन थोड़ा सा, अब लोग कहेंगे वो डबल पिवट में खेल रहे हैं, जैसे फ्रेंकी जैसे लेफ्ट साइड पे खेलते हैं, जैसे फ्रेंकी लेफ्ट साइड पे खेलते हैं, पेड्री नहीं खेल रहे, पेड्री थोड़ा हायर अप the pitch खेल रहे हैं और वो उनको सूट करता है। He can play deep also, he can, मतलब उनसे बॉल लेना बहुत मुश्किल है, वो उनका है एक है trait, but he is best when he is going box to box. वो मतलब बॉक्स के अंदर जब जाते हैं ऑपोजिशन बॉक्स के अंदर, ठीक है, वो लिंकअप प्ले करते हैं। तो Pedri was very good. Raphinha वो मैं पिछली वीडियो में एक्सप्लेन कर चुका हूँ, उनकी जो बेस्ट पोजीशन है वो वही है जहां पे वो, वो स्टार्ट करते हैं। हांसी फ्लिक की अच्छी बात यह है कि वो आइडेंटिफाई कर रहे हैं। एक चीज़ पे मुझे थोड़ा सा उनसे शिकवा है कि फेरन टोरेस की जो बेस्ट प्लेस है वो लेफ्ट नहीं है, लेकिन उनके पास ऑप्शन नहीं है, ठीक है, इसलिए मैं हांसी फ्लिक को क्रिटिसाइज नहीं करूंगा। उसकी फेरन टोरेस की बेस्ट प्लेस भी राइट साइड पे है, जहां पे जहां पे जगह नहीं बनती उनकी, लेकिन अभी उनके पास प्लेयर्स अवेलेबल नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट गेम से हो सकता है कि आपको रफीनिया लेफ्ट के ऊपर ही देखें और Dani Olmo सेंट्रली देखें। और सबसे अच्छी बात यह है कि हांसी फ्लिक की कि उन्होंने ये चीज़ आइडेंटिफाई की, जो कि मैं बहुत अरसे से ये बात बोल रहा हूँ कि Dani Olmo सेंट्रल प्लेयर है। उनकी बेस्ट फुटबॉल जो उन्होंने खेली है स्पेन के अंदर, लाइप्जिग के अंदर और अपने करियर के अंदर, वो सेंट्रली खेली है। मैं बहुत अरसे से स्पेन को फॉलो कर रहा हूँ और जब जब ऑप्शन नहीं थी लेफ्ट साइड के ऊपर स्पेन अंदर लुइस एनरिके, वो लेफ्ट साइड के ऊपर खेलते थे, he was a decent player but he is a world class player when he plays centrally. इसलिए मैं कहता हमेशा ये कहता रहा हूँ कि वो सेंट्रल प्लेयर है, ठीक है। आप गुंडोगन चलेंगे, उनको ज्यादा मौके मिलेंगे, वो जो भी जिस तरह भी ये काम हुआ है, but he is a central player. और I am happy कि हांसी फ्लिक ने भी ये चीज आइडेंटिफाई की और उन्होंने उनको सेंट्रली खिलाया and he was bowling centrally. क्या उनका जो है वो डेब्यू था, क्या बेहतरीन गोल किया था, बेहतरीन assist again. Lamine Yamal was brilliant again today, वो डायरेक्टनेस प्रोवाइड कर रहे थे, but that was a very very good finish. Post के ऊपर भी हिट हुई, he was bowling in the midfield. Again मेरी बात याद रखें, he was bowling in the midfield. फिर रफीनिया को लेफ्ट साइड पे शिफ्ट किया, वो वहां पे भी he was doing his decent job. देखिए रफीनिया आप क्यों अच्छा खेल रहे हैं, because वो वाइड नहीं खेल रहे, वो उनकी गेम नहीं है। जैसे लमीन यमाल बॉल पकड़ते हैं डायरेक्ट ड्रिबल ऐसे करने की कोशिश करते हैं ना, आपको रफीनिया मोस्टली ये करते हुए नहीं दिखेंगे। Passes, work rate, pass pass pass, flick here, Pedri को वो जो है और फिर शॉट्स लेते हुए दिखेंगे, ये उनकी गेम है। तो भाई Dani Olmo was brilliant, Lamine Yamal was brilliant, Raphinha was brilliant, Lewandowski should have scored that one goal, उन्होंने एक फिनिश भी किया, वो <clears throat> जो है वो फाउल हो गया था। थोड़ा सा मुझे ना अजीब सी लगी थी, बारसा जीत की इतनी ज्यादा बात नहीं होगी, लेकिन जो Dani Olmo की थी वो पेनल्टी थी, वो वाला भी फाउल था कुंडे का, मैं उससे डिनाई नहीं करता कि वो गोल रूल आउट होना चाहिए था, बट Dani Olmo की डेफिनेटली पेनल्टी थी। भाई और क्या चाहिए इससे ज्यादा, आपको क्या कॉन्टेक्ट चाहिए? वो बॉल निकल गई उससे, लेकिन उसके ऊपर भाई इतना गंदा फाउल फाउल हो रहा है। मुझे एक बात बताएं, अगर ये बॉक्स से बाहर होता और वो इतना बुरी तरह के टांग मार के उसको गिराता तो वो फाउल ना होता, तो बॉक्स के अंदर तो उससे ज्यादा फाउल होना चाहिए। <coughs> तो भाई ओवरऑल बहुत अच्छी गेम थी बार्सिलोना की। सबसे बड़ा नेगेटिव जो है वो ये है कि Bernal is injured and he will be out, I don't know until when, and will have to wait and see कि बारसा किस तरह जो है वो कोप अप करती है विदाउट Bernal. अनफॉर्चुनेट है भाई, हार्ट ब्रेकिंग है, बट मैं क्या बोलूं यार, but nevertheless very good win, very good again performance. Barca has to show show the mentality, जैसे रियल मैड्रिड शो कर रही है ना, बहुत सी इंजरीज उनको भी हुई थी। This is what Hansi Flick is bringing in and I think Barca इसको कंटिन्यू करे, इंजरी हो जाए बाकी प्लेयर स्टेप अप करें, कसाडो अब स्टेप अप करें, ठीक है। This is what you want from your players.
Step up and take your opportunity. So guys, that was a brilliant performance from Barcelona. Unfortunate Bernal is injured. अपना ओपिनियन दें इन the comment section, like कर दीजिए, सब्सक्राइब करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। विस्कल बारसा।